तो अभी तक के लेक्चर के अंदर हमने यहाँ पर क्या चीज़ें डिस्कस करी थी, हमने यहाँ पर ये डिस्कस करा था जो philosophies जितनी भी हैं उनको हमने उनका इवोल्यूशन एक समझा था, हमने देखा था उनका बिगनिंग क्या था, उनका मेन फाउंडेशन स्टोन क्या था, आस्तिक स्कूल क्या था, नास्तिक स्कूल क्या था, और फिर हमने नास्तिक स्कूल का जो आ, कुछ जो आ, जो व्यू पॉइंट्स जो रखते थे नास्तिक स्कूल वाले, उनको हमने यहाँ पर जो है वो डिस्कस करा था। उनमें से हमने चार्वाक से, आजीविका से, उनको हमने डिस्कस करा था, ठीक है। अब हम देखेंगे यहाँ पर जो आस्तिक स्कूल है, ठीक है, उसके अंडर जो है वो जैसे हमने देखा था, ये सारी आपकी जो philosophies हैं, ये जो छह स्कूल्स हैं, ये सारे किसके अंदर आते हैं, ये सब आते हैं आस्तिक स्कूल के अंदर आते हैं, ठीक है। ये किसका बात करते हैं, ये सारे के सारे जो है वो वेदास के ऊपर जो है वो बेस्ड हैं, ठीक है। जब इन्होंने वेदास को स्टडी करा उसमें से इन्होंने अपना अपना philosophy दिया, ठीक है। इन सबका एक जो है वो एक कुछ ना कुछ एक जो है वो सबका एक टेक्स्ट है, हर किसी का कोई ना कोई एक फाउंडर है जिसको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे, राइट। कुछ जो है वो यहाँ पर गॉड में बिलीव रखते हैं, कुछ जो है वो गॉड में बिलीव जो है वो नहीं रखते हैं। That means कि कुछ जो है वो यहाँ पर एथिस्ट डॉक्ट्रिन्स हैं, कुछ जो है वो यहाँ पर जो है वो आ, जो है वो भगवान को जो है वो यहाँ पर मानते हैं, और कुछ जो है वो थीस्टिक डॉक्ट्रिन्स हैं जो भगवान को मानते हैं, और कुछ एथिस्ट हैं जो भगवान को नहीं मानते हैं, राइट। तो यहाँ पर पेयरिंग है, जैसे सांख्य जो ये है, samkhya philosophy और योगा, ये दोनों आपस में क्या करते हैं, मैच करते हैं एक दूसरे से। न्याय और वैशेषिका ये दोनों एक दूसरे से क्या है, मिलते जुलते हैं, और मीमांसा और वेदांता जो है वो ये आपस में मिलते जुलते हैं। तो आज हम, आज का जो अभी जो लेक्चर है इसके अंदर हम फर्स्ट जो पेयर है that is सांख्य और योगा, इसको हम जो है वो यहाँ पर डिस्कस करेंगे इस लेक्चर के अंदर, राइट, ठीक है। तो फर्स्ट पार्ट हमने देखा, अब हम सेकंड पार्ट के ऊपर चलते हैं, सांख्य और योगा। तो हम यहाँ पर जो बिगिन करेंगे अपना जो है वो हम बिगिन करेंगे samkhya philosophy से, ठीक है। तो samkhya philosophy को हम बेसिकली अगर समझें, ठीक है, अभी तक इसका काफी बारी जो है नाम आया है, ठीक है। ये सबसे पहले का जो है वो philosophy है, पहली बात, ठीक है। <coughs> इसका अगर हम मीनिंग देखें तो samkhya philosophy का जो है वो मतलब होता है लिटरली टू काउंट, ठीक है। तो टू काउंट मतलब यहां पर जो है वो that is, अभी हम देखेंगे काउंट का मतलब क्या होता है, क्यों काउंट इसका जो है वो नाम पड़ा, ठीक है। और इसका जो फाउंडर है, ठीक है, वो फाउंडर कौन है इनका, ठीक है, सबने नाम सुना होता है कपिल मुनि का, तो वो इनका जो है वो फाउंडर रहा हुआ है कपिल ऋषि या फिर कपिल मुनि, ठीक है। अब कपिल मुनि का सिग्निफिकेंस आपको हर एक रिलीजन में मिलेगा, चाहे वो हिंदुज्म हो, चाहे वो जैनिज्म हो, चाहे बुद्धिज्म हो, महाभारत की जो है वो टेक्स्ट के अंदर आपको मिलेगा, ठीक है, गीता के अंदर आपको जो है इनका जिक्र मिलेगा जो है। तो ये काफी पहले के पर्सन है जिन्होंने samkhya philosophy का जो है वो बेसिकली आइडिया दिया, ठीक है। अगर आप रिकॉल करो गौतम बुद्धा जो है वो जिस टाउन के अंदर रहते थे, that is also named as Kapilvastu, ठीक है। तो कपिल वस्तु जो है वो किसके ऊपर नाम पड़ा हुआ है, कपिल मुनि के ऊपर नाम पड़ा हुआ है, ठीक है।
तो इनका जो philosophy है, जो बेसिक जो आइडियाज थे वो बहुत पहले के हैं, मतलब हम बोल सकते हैं 800 से 600 वाला जो है वो इनका टाइम था। सबसे पहला यूनिवर्स वगैरह कैसा क्या बना, ये philosophy हमारे को बताता है, ठीक है। अब इनका जो ओरिजिनल जो टेक्स्ट है उसका नाम है आपका जो है वो सांख्य, जो है वो सूत्र। सूत्र का मतलब हमने ऑलरेडी देखा था, कुछ कॉम्प्लेक्स जो फॉर्मूलेज होते हैं वो हम यहाँ पर सूत्र जो है वो उसको बोलते हैं। बट सांख्य सूत्र अभी प्रिजर्व नहीं है, ठीक है, मतलब सांख्य सूत्र हमारे को ओरिजिनल फॉर्म में अभी नहीं है, ठीक है। तो अगर सांख्य सूत्र नहीं है तो हम samkhya philosophy के बारे में कैसे जानते हैं इतना, ठीक है, क्योंकि ये जो पहले जो ट्रेडिशंस होते थे वो यहाँ पर जो है वो वन बाय वन जो है वो पास होते थे नेक्स्ट जनरेशंस के ऊपर, ठीक है। तो samkhya philosophy जो है वो अभी नहीं है, बाकी philosophies के टेक्स्ट वगैरह जो अभी प्रिजर्व्ड हैं बट इसका नहीं है। तो जैसे हमने देखा था चारवाक का भी नहीं था, इसका भी नहीं है, ठीक है। अब इनके जो आइडियाज हैं कपिल मुनि के, वो यहां पर जो है वो पास ऑन हुए, ठीक है, असुर जी, ठीक है, उसके बाद जो है वो और पास ऑन हुए, और फिर फाइनली जाकर जो है वो यहां पर जो है वो एक पर्सन है, ठीक है, जिन्होंने samkhya philosophy के अंदर काफी अच्छा काम करा हुआ है, वो है ईश्वर कृष्ण, ठीक है। तो ईश्वर कृष्णा जी का जो यहां पर जो टेक्स्ट है, ठीक है, that is Samkhya Karika. तो सांख्य कारिका जो है ये सबसे ज्यादा जो है वो रेड जो है वो यहां पर जो है वो आ, बुक है या फिर टेक्स्ट है किसका, जो है वो samkhya philosophy का। तो एक तो हमारे को हमने इसका इवोल्यूशन देखा samkhya philosophy का। अब बेसिकली ये philosophy क्या बात करता है अगर हम इसको समझें तो, ठीक है, तो ये आपको अच्छे से समझना है कि ये philosophy का बेसिक टेनेट क्या है, कि ये सृष्टि जो है वो कैसे बनी है, हम कौन है, ठीक है, सफरिंग्स जो है वो इतनी क्यों है, इन सफरिंग से जो है वो हम लिबरेट जो है वो कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो samkhya philosophy जो है वो क्या बात करता है, देखो सबसे पहले samkhya philosophy बात करता है कि अगर आपको जो ये जो यूनिवर्स जो दिख रहा है, ठीक है, अगर ये बना हुआ है तो ये किस चीज से बना हुआ है, ठीक है, मतलब what is the cause for this universe, ठीक है। तो samkhya philosophy इसके ऊपर दो चीजें जो है वो बोलता है, जो भी आप यूनिवर्स है, जो भी जीव है, जो ठीक है ना, जीव इज जो जैसे कि जो भी ह्यूमन बींग्स हैं, जैसे मैं हूं, आप हो, सब जो भी हैं, ठीक है, तो वो किस चीज से बने हुए हैं, कैसे उनका जो है फॉर्मेशन हुआ है, ठीक है। तो उसके पीछे samkhya philosophy बात बोलता है कि हर एक चीज का जो मेन जो रूट कॉज है, ठीक है, वो क्या है, that is प्रकृति।
और नेचर, ठीक है। तो प्रकृति is what, ये ऐसे टाइप का नेचर नहीं है जो आप समझते हो कि अभी आपको जो नेचर दिख रहा है, that is not जो है वो प्रकृति। प्रकृति is prior to any कृति, मतलब जो चीज सबसे पहले थी अभी भी है और एंड तक रहेगी, that is प्रकृति, ठीक है। प्रकृति को आप समझो कि जिसका खुद का यहां पर कुछ भी इंटेलिजेंस नहीं है, ठीक है, that means it don't have any intelligence, right, ठीक है। मतलब ये क्या है, ये एक जड़ है, ठीक है, जड़, ठीक है, इसका इंटेलिजेंस नहीं है, ठीक है। और यहां पर क्या है, इसके पास में इंटेलिजेंस तो नहीं है, बट ये इसके पास में बहुत ज्यादा इन्फिनाइट पोटेंशियल है, ठीक है, किसी भी चीज बनने का, ठीक है। जैसे आप सपोज करो, जैसे सीड होता है छोटा सा, ठीक है, उसको आप सो करते हो कितना बड़ा पेड़ बन जाता है, ठीक है। तो वैसे ही प्रकृति जो है, चाहे एक छोटा सा पॉइंट हो, बट उसके पास में इतना पोटेंशियल है कि उससे पूरा यूनिवर्स जो है वो बन सकता है। सो that is the प्रकृति। samkhya philosophy के अंदर जो है वो प्रकृति को जो है वो यहां पर रूट कॉज जो है वो यहां पर जो है वो माना गया है पूरे यूनिवर्स का, ठीक है। बट उसके पास में कुछ भी क्या है, इंटेलिजेंस नहीं है, राइट, ठीक है। अब samkhya philosophy ये बात करता है कि प्रकृति से जो है कुछ भी चीज अगर बनेगी तो उसको यहां पर जो है वो कांटेक्ट में आना पड़ेगा किसके, पुरुष से, ठीक है। अब what is पुरुष, ठीक है, पुरुष जो है वो क्या है, पुरुष जो है वो एक जो है वो स्पिरिट है, ठीक है, जिसका खुद का इंटेलिजेंस है, ठीक है, जिसमें खुद जो है वो समझने की जो है वो शक्ति है, सेंस है, ठीक है। That is पुरुष is witness consciousness, ठीक है। इसका मतलब पुरुष क्या है, that is चेतना, ठीक है। जो चीज जो है वो यहां पर इसका क्या है, पुरुष अगर हम बात करें यहां पर जिसको, आ, जिसको आप वर्ड्स में डिस्क्राइब नहीं कर सकते हो, राइट, ठीक है, जो जिसका एक इंटेलिजेंस है, चेतना है, जो कि चीज को फील कर सकता है, ठीक है, that is पुरुष, ठीक है। तो जब ये चेतना प्रकृति से कांटेक्ट में आती है तो क्या होता है, पुरुष जो चेतना होती है वो ट्रैप हो जाती है प्रकृति के अंदर और फिर उससे जो है वो आपका इवोल्यूशन जो है वो होता है। So this is what the idea of Samkhya philosophy, ठीक है, ये बात करता है samkhya philosophy, ठीक है। तो अगर हम इसको देखें, ठीक है, और अच्छे से अगर हम समझें, जैसा अभी हम देख रहे थे, ठीक है, कि that is प्रकृति, प्रकृति से जो है वो यहां पर कांटेक्ट जो है वो हुआ पुरुष का, ठीक है। पुरुष क्या है, पुरुष के पास में अपना जो है वो इंटेलिजेंस है, ठीक है, इसके पास में जो है प्रकृति के पास में अपना जो है वो इंटेलिजेंस नहीं है, that is without intelligence, ठीक है। ये क्या है, जड़, ठीक है, और ये क्या है, चेतना, ठीक है। तो अब यहां पर आपको एक और चीज ये याद करके रखना है, आ, या ये चीज समझना है कि samkhya philosophy के अकॉर्डिंगली जो पुरुष है, ठीक है, that is countless, ठीक है, मतलब जो नंबर में है वो काउंटलेस है पुरुष, ठीक है, काउंटलेस, ठीक है। जबकि हम जब बात का philosophies पढ़ेंगे, पर्टिकुलरली जो फिफ्थ वाला philosophy है, जो वेदांता वाला philosophy है, उसके अंदर हम देखेंगे कि वहां पर बात होता है जो पुरुष है, ठीक है, that is, अ, ब्रह्म, ठीक है, उसको जो है वो एक माना गया है, ठीक है। यहां पर पुरुष को क्या बोला हुआ है, काउंटलेस है, बहुत सारे जो है वो आपके पुरुष हैं, ठीक है। और प्रकृति जो है उसको यहां पर क्या बोला गया है कि उसका इंटेलिजेंस नहीं है, बट उसके पास में इन्फिनाइट जो है वो पोटेंशियल है, राइट। जब ये कांटेक्ट में आते हैं तो यहां पर जो है वो धीरे-धीरे इवोल्यूशन होकर जो है वो क्या बनता है, यहां पर जो है वो जीव बनता है, ठीक है। That is evolution होता है, पूरी सृष्टि जो है यहां पर इन दोनों के कांटेक्ट से बनती है। अब जो प्रकृति है, आपको ये चीज समझना है कि जो प्रकृति है उसके पास में अपना खुद का कुछ भी सेंस नहीं है, ठीक है। तो वो किस स्टेट के अंदर जो है वो यहां पर रहती है, उसके तीन स्टेट्स हैं जिसके अंदर उसका स्टेबिलिटी जो है वो यहां पर मेंटेन रहती है, ठीक है। वो स्टेबिलिटी के जो रीजंस हैं वो क्या हैं, तो जो स्टेबिलिटी के जो रीजंस हैं वो यहां पर जो, अ, तीन उसके अंदर जो है वो स्टेट के अंदर, आ, ये प्रकृति जो है वो रहती है। वो तीन स्टेट्स क्या हैं, तीन गुण क्या हैं, तीन गुण, वो तीन गुण हैं। पहला आपका है सत्गुण। सत्वगुण का मतलब this is full of brightness, full of light. उसके बाद में राजगुण, ये क्या है, this is full of energy. और फिर क्या है, तामगुण, ठीक है, ये क्या है, फुल ऑफ डार्कनेस, ठीक है। That is samkhya philosophy ये बात बोलता है कि जब हम किसी भी चीज को देखते हैं, यूनिवर्स को जब हम देखते हैं, तो जो यूनिवर्स जिस चीज से बना है, that is प्रकृति से जो बना हुआ है, वो प्रकृति भी जो है वो तीन स्टेट्स के अंदर जो है वो होएगी, ठीक है। That is full of energy, full of brightness and full of darkness. इन तीनों का एक जो है वो एक स्टेट रहता है, स्टेबिलिटी रहती है, और उस पूरे जो स्टेब-, ये जो स्टेबिलिटी रहती है, ठीक है, वो डिस्टर्ब कब होती है, जब पुरुष जो है वो यहां पर प्रकृति से जो है वो कांटेक्ट के अंदर आता है, ठीक है, तो जाकर जो है स्टेबिलिटी डिस्टर्ब्ड होती है और फिर फाइनली जो है वो इवोल्यूशन होता है। अगर हम इवोल्यूशन की बात करें तो सबसे पहले जो यहां पर जो फॉर्म्ड होता है वो क्या होता है, सबसे पहले जो फॉर्मेशन होती है वो होती है बुद्धि की, ठीक है। फिर क्या बनता है, फिर बनता है ईगो, ईगो is अहंकार, ठीक है, बुद्धि इज महत, ठीक है। फिर धीरे धीरे जो है वो आपकी काफी चीजें बनती है, उनमें से एक होता है माइंड, ठीक है, मन आपका बनता है, ठीक है। तो बुद्धि अलग है और माइंड अलग है। इसके अलावा जो है वो आपके जो है वो बहुत सारे आपके जो तत्व हैं जिससे आपका बना हुआ है अकॉर्डिंग टू samkhya philosophy, वो क्या है, टोटल आपका जो है वो प्रकृति से, अगर हम यहां पर देखें प्रकृति, प्रकृति से टोटल आपका यहां पर 23 जो है वो तत्व आपके निकलते हैं, ठीक है। उनमें से जो है वो एक आपका बुद्धि, ठीक है, अहंकार that is ego, mind, तीन आपके ये हैं, ठीक है। इसके अलावा आपके जो है वो पांच जो है वो आपके जो है वो, आ, सेंसेस जो आपकी शुरुआत में बनते हैं, जैसे आपका जो है वो कान हुआ, ठीक है, आंख हुआ, ठीक है, आ, टंग हुआ, ठीक है, स्किन हुआ, ठीक है, ये चीजें आपकी बनती हैं, ठीक है। इसके अलावा फिर आपके पांच जो है वो आपके ऑर्गन्स बनते हैं, जैसे आपका हाथ हुआ, पैर हुआ, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हुए, ठीक है, आपकी ऐसी पांच जो है वो ऑर्गन्स बनते हैं। उसके बाद पांच आपके जो है वो सबटल एलिमेंट्स बनते हैं जिससे कि आप फील कर पाओ, जैसे आपका स्मेल है, ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद में पांच आपके जो हैं वो जो, आ, आ, जो, जो, जो पांच जो आपके जैसे आकाश है, ठीक है, वायु है, ठीक है, आ, ये सारी चीजें आपको जो है वो पता है जो, ठीक है, जल है, अग्नि है, ठीक है, आकाश है, इनका आपका फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो टोटल आपके अगर आप सबको एड ऑन करोगे तो आपका 20, ठीक है, फिर आपका तीन ये चीजें हैं, ठीक है, तो कितना हो गया आपका 23, ठीक है। अब एक आपका हो गया प्रकृति 24 और एक आपका क्या हो गया पुरुष, ठीक है। तो टोटल आपका कितना हो जाएगा 23 plus two is equal to 25। तो टोटल आपका 25 तत्वों से जो है वो आपकी सारी चीजें जो है वो बनी हुई है samkhya philosophy के अकॉर्डिंगली। और जिसमें से अगर हम देखें प्रकृति से जो है वो टोटल आपका कितना निकला हुआ है, टोटल आपका 23 जो है वो आपके तत्व वगैरह निकले हुए हैं, राइट, ठीक है। तो ये हमारे को बोलता है जो samkhya philosophy है, ठीक है। अब samkhya philosophy ये बात बोलता है कि जिस तरीके से पुरुष को प्रकृति ने ट्रैप करके जो है वो अंदर तक लेकर गया था, तो अगर आपको, ठीक है, अगर आपको जो है वो सफरिंग्स की अगर हम बात करें, ठीक है, सफरिंग्स जो आपके जो दुखों का जो रीजन है वो क्या है, ठीक है, world is full of sufferings, ठीक है, ये ऐसा बहुत सारे जो है वो डॉक्ट्रिन्स के अंदर है, चाहे जैनिज्म हो चाहे बुद्धिज्म हो, ठीक है। तो और सफरिंग्स के फिर रीजंस बताएंगे कैसे आप सफरिंग से छुटकारा लोगे। तो samkhya philosophy क्या बात करता है कि अगर आपको सफरिंग से बाहर निकलना है, ठीक है, तो क्या होएगा, जैसे जैसे जो चेतना है वो अंदर गया था, कैसे, बुद्धि था, अहंकार था, ठीक है, फिर आपके जो है वो पांच जो सेंसेस थे, ठीक है, उसके बाद में आपके पांच ऑर्गन्स थे, तो जैसे जैसे आप अंदर जाते गए थे, ठीक है, पांच आपके जो, जो, तत्व थे आपके, ठीक है, जैसे आकाश, अग्नि वगैरह ये सब जो है, तो वैसे ही आपको जो है अगर सफरिंग से बाहर निकलना है तो उसी तरीके से आपको बाहर निकलना पड़ेगा। दैट इज पहले आपको जो है वो सारा जो है वो किसी भी चीज से इंपैक्ट जो है वो आपको ना हो, ठीक है, वायु वगैरह इन सब चीजों से जो भी चीजें हैं आपकी, ठीक है, जो भी आपके दुख दर्द हैं, ठीक है। फिर अगर हम देखें धीरे धीरे हम बाहर निकलेंगे, जो भी आपके ऑर्गन्स वगैरह है उससे भी आप कॉन्सेंट्रेट करना जो है वो छोड़ रहे हो, ठीक है। तो ऐसे आप धीरे धीरे जब बाहर निकलोगे, ठीक है, तो अहंकार को भी जब आप भूल जाओगे, ठीक है, तो फाइनली आपका रह जाएगा बुद्धि। और बुद्धि से बाहर निकलना that is the most difficult thing, क्योंकि अगर आपका बुद्धि ही नहीं है तो आप आ, जो, जो भी आप चीज पढ़ रहे हो या जो भी आप चीज समझने की कोशिश कर रहे हो वो भी नहीं रहेगा। तो this is the most difficult thing, ठीक है। बट स्टिल अगर आप इससे भी बाहर निकल जाओगे और जब चेतना जो पुरुष है जब आपका इससे बाहर निकल जाएगा कंप्लीटली, जैसे वो अंदर ट्रैप कर रहा था, तो फाइनली आपको जो है वो क्या चीज मिलेगा, फाइनली आपको जो है वो यहां पर लिबरेशन जो है वो उसका प्राप्ति होएगा, ठीक है। तो ये बात जो है वो samkhya philosophy करता है। तो samkhya philosophy ये बात करता है कि जो आपकी सफरिंग्स हैं वो क्यों हैं, सफरिंग्स का जो रीजन है वो क्या है, सफरिंग्स का जो रीजन है वो है इग्नोरेंस, ठीक है। और अगर आपको सफरिंग्स अपनी दूर करनी है तो राइट जो रास्ता है दैट इज दी नॉलेज, ठीक है। तो नॉलेज के थ्रू आप जो है वो सेल्वेशन प्राप्त कर सकते हो, ऐसा जो है वो samkhya philosophy बात करता है। और नॉलेज आप कैसे अटेन करोगे, ठीक है। तो जैसा हमने देखा था चार्वाक philosophy में हमने देखा था कि एक रास्ता था नॉलेज अटेन करने का, आ, वो क्या था, वो था प्रत्यक्ष, ठीक है। नॉलेज अटेन करने का रास्ता था वो, ठीक है, सेल्वेशन प्राप्त करने का नहीं था, क्योंकि चार्वाक जो है वो सेल्वेशन में बिलीफ नहीं रखता है, ठीक है। तो samkhya philosophy क्या बात करता है कि नॉलेज के थ्रू आप सेल्वेशन को प्राप्त कर सकते हो, पहला चीज। अब नॉलेज अटेन करने के लिए जो है वो तीन उसने जो है वो बताए हैं तरीके, दैट इज एक तो वही है जो चार्वाक का है, दैट इज परसेप्शन, राइट। एक क्या है, एक है आपका अनुमान, दैट इज इन्फरेंस, ठीक है। और फिर क्या है, हियरिंग, हियरिंग इज शब्द, मतलब आपने कोई भी किताब पढ़ा, आपने कुछ भी सुना और आपने उसको जो है सच माना। तो ये तीन तरीके हैं जिसके थ्रू आप नॉलेज जो है वो यहां पर प्राप्त कर सकते हो। तो होप आपको samkhya philosophy जो है वो थोड़ा बहुत समझ में आया होगा। इसको हम थोड़ा बहुत जो है वो रिवाइज करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ये ओरिजिनेट हुई थी, ये हमारे को मालूम है जितना भी philosophies है उसमें सबसे पहले ओरिजिनेट है। कौन इनको लेकर आए थे, कपिल इनको लेकर आए थे, ठीक है। बुद्ध से भी पहले का है ये, ठीक है। सांख्य सूत्र जो है वो कपिल ने दिया था, बट अब ये सर्वाइव नहीं करता है, ठीक है। तो ये जो सांख्य दर्शन है वो हम किससे पढ़ते हैं? सांख्य कारिका, जो इसका मोस्ट रेड किताब है। ये किसने करा? ईश्वर कृष्णा ने। कब कंपाइलेशन हुआ इसका? जब हम कंपाइलेशन पढ़ रहे थे तो हमने देखा था कि गुप्तास के अंडर जो था वो मैक्सिमम जो है वो कंपाइलेशंस जो है वो जीरो से तीन सौ ईडी के आसपास जो है वो हुए हुए हैं, ठीक है। तो ये इसका जो है वो मैक्सिमम जो है वो यहाँ पर जो है वो ईश्वर कृष्णा ने जो है वो सांख्य कारिका को यहाँ पर जो है था वो लिखा था। और इन्होंने यहाँ पर बोला हुआ है कि कपिला से थ्रू नॉलेज असुरी के थ्रू आया और फिर पंच सिक्का के थ्रू जो है वो फाइनली ईश्वर कृष्णा को पास नॉलेज पास ऑन हुआ और फिर उन्होंने जो है वो सांख्य दर्शन को जो है अपनी किताब सांख्य कारिका के अंदर जो है वो लिखा, ठीक है। तो एक तो हमारे को ये चीज पता होना चाहिए। फिर हमने samkhya philosophy का बेसिक टेनेट देखा कि ये क्या होता है। सबसे पहले जो चीज होती है that is प्रकृति। प्रकृति जो है वो that is prior to Kriti, prior to जिसका कुछ चीज होएगी तभी यूनिवर्स बनेगा, ठीक है। अगर कुछ भी चीज नहीं है तो उससे यूनिवर्स नहीं बन सकता। तो आप बोल सकते हो इसको कि काफी साइंटिफिक व्यू पॉइंट रखता है ये। साइंटिफिक व्यू पॉइंट कैसे? ठीक है, साइंटिफिक जो व्यू पॉइंट इसलिए कि जीरो से जीरो ही बनेगा, जीरो से वन नहीं बन सकता, ठीक है। मतलब कुछ चीज होनी चाहिए जिससे कुछ चीज बने, ठीक है। तो वो कुछ चीज क्या है जिससे यूनिवर्स बना था, that is प्रकृति। बट प्रकृति के पास में क्या है? प्रकृति के पास में जो है वो खुद का सेंस नहीं है, खुद का इंटेलिजेंस नहीं है, ठीक है। इंटेलिजेंस किसके पास में है? पुरुष के पास में है। तो जब ये कांटेक्ट में आएंगे तो क्या बनेगा? बुद्धि बनेगा, पहला चीज, राइट, ठीक है। तो अगर हम यहां पर देखें, ठीक है, कि उसके बाद में धीरे धीरे हमने इवोल्यूशन देखे थे। हमने देखा था प्रकृति जो है वो तीन फॉर्म्स में था, ठीक है, सत्वगुण, राजगुण और तामगुण, ठीक है। अब यहां पर जब ये धीरे धीरे ट्रैप हो रहा है, पुरुष जो ट्रैप हुआ तो धीरे धीरे यहां पर क्या क्या चीजें बनी, बुद्धि बना, फिर ईगो बना, ठीक है, फिर आपके जो है पांच सेंस ऑर्गन्स बने, पांच ऑर्गन्स ऑफ एक्शंस बने, पांच सबटल एलिमेंट्स बने, ठीक है, जैसे स्मेल वगैरह हुआ, ठीक है, और पांच ग्रॉस एलिमेंट्स जैसे आपका आकाश, वायु वगैरह, ये सब चीजें। तो ऐसे आपका टोटल जो है वो 23 जो है वो एलिमेंट से यहां पर सारी चीजें बनी हुई हैं, और दो जो है वो आपके कौन है, पुरुष और प्रकृति। तो टोटल आपका 25 तत्वों से जो है वो samkhya philosophy जो है वो बना है, ठीक है। होप क्लियर हुआ होगा, ठीक है। और समझते हैं अब samkhya philosophy का जो शुरुआती जो दौर था उसमें उन्होंने क्या बात करा। samkhya philosophy ने यहां पर बोला कि प्रकृति से जो है वो सारी चीजें बनी हुई हैं, गॉड हो सकता है हो या ना हो, बट अगर वो है भी तो उसका कोई रोल नहीं है, ठीक है। तो उन्होंने अगर डिनाई नहीं भी करा तो कोई रोल नहीं दिया गॉड को। तो पहला चीज तो आपको ये समझना है। इसीलिए हमने बात करा था कि ये किसके ऊपर बात करता है, मेटेरियलिस्टिक इसका जो था वो शुरुआत में एंगल था, ठीक है। अब इसने क्या बात बोला कि अगर आपको सेल्वेशन प्राप्त करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, नॉलेज एक्वायर करना पड़ेगा। और आपका सफरिंग्स का कारण क्या है, इग्नोरेंस है आपका सफरिंग्स का कारण, ठीक है। तो फोर्थ सेंचुरी एडी में बाद में आते आते इसने एक और एलिमेंट ऐड करा कि प्रकृति के साथ साथ जो फॉर्मेशन के लिए जो चीज चाहिए वो पुरुष भी चाहिए, स्पिरिट भी चाहिए। जब वो दोनों कांटेक्ट में आएंगे तो जो है वो आपका जो है वर्ल्ड जो है वो बनेगा। तो बाद में इसका जो एंगल हुआ वो स्पिरिचुअलिस्टिक व्यू पॉइंट हुआ, शुरुआत में मेटेरियलिस्टिक का, ये आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। तो अब इसके अंदर आपने जब पूरा देखा तो दो चीजें samkhya philosophy को चाहिए जिससे आपका यूनिवर्स या फिर वर्ल्ड बने, वो है प्रकृति और वो है पुरुष। तो जब दो चीजें हैं तो जिससे जो बनेगा, तो इसलिए हम इसको बोलते हैं डुअलिस्टिक स्कूल। डुअलिस्टिक मतलब यहां पर दो चीजें चाहिए बनने के लिए, एक है आपका प्रकृति और एक है आपका पुरुष, राइट। तो ये डुअलिस्टिक स्कूल है, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए, ठीक है। फिर सेल्वेशन कैसे प्राप्त होएगा ये हमारे को मालूम है, नॉलेज के थ्रू होएगा। नॉलेज कैसे एक्वायर होएगा? परसेप्शन, प्रत्यक्ष, इन्फरेंस, अनुमान, हियरिंग और शब्द, ठीक है। इसके थ्रू हमारे को नॉलेज जो है वो यहां पर प्राप्त होएगा, तीन मेथड से। क्लियर? क्या है ये? साइंटिफिक सिस्टम ऑफ इंक्वायरी है, वेरी गुड, ठीक है। ट्रू और फॉल्स अब आपको बताना है। samkhya philosophy जितना भी आप समझो कि उसमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है कौन सी गलत है, ठीक है। The presence of divine agency is not essential, मतलब गॉड का जो है वो is not essential to the creation of world. देखो ये स्टेटमेंट सही है गलत है, मतलब गॉड का एग्जिस्टेंस के ऊपर ये बात नहीं करता, गॉड पे बिलीव नहीं रखता। आप बोलोगे yes this statement is correct, अभी अभी बताया हमने। और वैसे अगर हम जनरली बात करें तो कुछ लोग जो हैं वो samkhya philosophy के कुछ मैक्सिमम लोग मानते हैं कि गॉड में वो विश्वास रखते थे और विश्वास नहीं रखते थे, काफी लोग बोलते हैं विश्वास रखते थे, तो that is debatable, ठीक है। बट अगर हम देखें हाँ वर्ल्ड के क्रिएशन में जो है वो गॉड का कोई रोल नहीं था, ये इसमें कोई डिबेट वाली बात नहीं है, ठीक है। क्या वो वेदास की अथॉरिटी को यहाँ पर जो है वो एक्सेप्ट करते थे, ठीक है। तो इसमें लिखा हुआ है do not accept the authority of Vedas, ठीक है। तो ये आपको पॉज करके बताना है क्या वेदास में बिलीव करते थे या नहीं करते थे। हम दूसरी स्टेटमेंट रीड करते हैं। The person can attain salvation through acquisition of real knowledge, बिल्कुल सही है। पहला सिस्टमेटिक अकाउंट है कॉस्मिक एवोल्यूशन का, बिल्कुल सही है। योगा स्कूल से रिलेटेड है, बिल्कुल सही है। अब इसकी अगर हम बात करें, ये एक्सेप्ट नहीं करता वेदास की अथॉरिटी, तो ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि आस्तिक स्कूल में आते हैं, वेदास से कहीं ना कहीं पर ये डिराइव्ड है, ठीक है। तो इसमें करेक्शन क्या था, it accept the authority of Vedas, तो samkhya बिलीव करता है वेदास में, बट गॉड के ऊपर बिलीव इसका नहीं है। ये चीज हमारे को याद करके रखनी है, ठीक है। एक और क्वेश्चन आपके सामने, ठीक है। इसमें बताया हुआ है कि samkhya philosophy का एसेंस हमारे को इनमें से कौन सी चीजों में दिखता है, ठीक है। एट नाइन सेंचुरी बीसी का जो एंशिएंट स्पेकुलेशंस हैं, वैदिक हिम्स हैं और जो पुराने उपनिषद हैं उसमें दिखता है पहला। फोर्थ सेंचुरी का प्रोटो samkhya स्पेकुलेशंस जैसे कि बुद्ध चरिता, उपनिषद बीच वाले, भगवत गीता और महाभारत इसके अंदर दिखता है। फर्स्ट से टेंथ सेंचुरी क्लासिकल samkhya, ठीक है, सांख्य स्कूल, और फिफ्टीन सेंचुरी जो रेनेसेंस हुआ लेटर सांख्य स्कूल का। तो आप बोलोगे सारी की सारी चीजों में हमारे को फिलोसफिकल जो है सांख्य की जो है वो छाप दिखती है, ठीक है, ऑल ऑफ द अबव, ठीक है।
तो ये हमारा हुआ सांख्य स्कूल, ठीक है। तो होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम यहां पर देखते हैं योगा स्कूल जो है वो किसका है, पतंजलि। योगा स्कूल सबको मालूम रहता है कि पतंजलि का है, ठीक है, बाबा रामदेव ने काफी पॉपुलर कर दिया, ठीक है। तो आ, योगा सूत्रास, मतलब अभी तक हम देख रहे थे कि हर एक स्कूल का अपने खुद के सूत्रास हैं, ठीक है। तो योगा सूत्रा जो है, ठीक है, वो किसके हैं, वो योगा स्कूल के हैं, ये इनका किताब है, ठीक है, पतंजलि का। अब ये मोस्टली आपका रिलेटेड है किससे, जो है वो सांख्या, जो सांख्य स्कूल है उससे मोस्टली ये रिलेटेड है, ठीक है। बट जैसे नाम में योगा आ रहा है तो इसमें क्या होगा, इसमें बॉडी के ऊपर भी एम्फेसिस होगा, आसन के ऊपर भी एम्फेसिस होगा, योगासन के ऊपर भी एम्फेसिस होगा, तो बस उतना डेविएशन है। तो हम इसको samkhya philosophy से कंपैरिजन करते हुए इसको पढ़ते हैं, ठीक है। मेन samkhya philosophy था, अगर आपको समझ में आएगा तो योगा में ज्यादा आपको दिक्कत नहीं आएगा, ठीक है। ओके, तो बहुत सिंपल सा है कि योगा के अटेन सेल्वेशन कैसे हम प्राप्त कर सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट थिंग is कि यस, यहां पर मेडिटेशन का तो रोल है ही, that is mind knowledge का रोल है, ठीक है। बट नॉलेज के साथ साथ samkhya philosophy ने क्या बॉडी के ऊपर कुछ भी जोर दिया था? नो, उसने बॉडी के ऊपर कोई जोर नहीं दिया था, ठीक है। उसने बोला था अगर आपका कोई कुछ भी चीज, अगर ऑर्गन वगैरह टूट हट भी जाता है, टूट जाता है, ठीक है, तो अगर आप अपने माइंड से कॉन्सेंट्रेट करके उस वाली चीज से बाहर निकल जाओ तो आप जो है वो सफरिंग से बाहर निकल जाओगे, लिबरेट हो जाओगे, कैवल्य को आप अटेन कर लोगे, ठीक है। बट यहां पर इसने बात करा कि अगर आपका बॉडी ठीक रहेगा तो ही आपका माइंड ठीक रहेगा। That is, यहां पर बॉडी फिजिकल एप्लीकेशन के ऊपर बात है, प्लेजर्स के ऊपर कंट्रोल की बात है, आसन्स का बात है, प्राणायाम का बात है, ब्रीदिंग एक्सरसाइज का, कंसंट्रेशन का बात है। तो यहां पर इन शॉर्ट अगर हम बात करें तो नॉलेज और बॉडीली जो है वो उनकी भी बात है इक्वली। तो एक तो ये डिफरेंस है, ठीक है। अब सिमिलैरिटीज अगर हम देखें तो, ठीक है, सांख्य स्कूल क्या बोलता है कि पूरा जो वर्ल्ड है वो किससे बना हुआ है, प्रकृति और पुरुष से बना हुआ है, स्पिरिचुअल एलिमेंट है, राइट, ठीक है। सेम चीज योगा स्कूल भी बोलता है। तो योगा स्कूल भी क्या है, डुअलिस्टिक स्कूल है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो दोनों सेम हो गया। सेल्वेशन कैसे अटेंड होएगा, ठीक है, सांख्य स्कूल क्या बोलता है, रियल नॉलेज के थ्रू। ये क्या बात करता है, ये बात करता है नॉलेज प्लस माइंड का भी इंपॉर्टेंट रोल है, जो अभी हमने देखा था, राइट। तीसरा, नॉलेज कैसे एक्वायर्ड होएगा सांख्य स्कूल के थ्रू, ये तीन मेथड्स के थ्रू। योगा स्कूल क्या बोलता है, सेम एग्जैक्टली तीन स्कूल के थ्रू। तो इस वाली स्लाइड में एग्जैक्टली सेम है, सिर्फ डिफरेंस क्या है, वहां पर उसने माइंड वाली चीज को भी क्या है, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा, ठीक है, योगा स्कूल के अंदर, ठीक है, माइंड का भी इक्वल इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है, ठीक है। तो सांख्य और योगा की अगर हम यहां पर बात करें, वेरी इंपॉर्टेंट, योगा सांख्य स्कूल वाले ही आइडियाज रखता है, सिर्फ डिफरेंस ये है कि सांख्य स्कूल भगवान में, गॉड में बिलीव नहीं रखता, जबकि जो योगा स्कूल है that believes in God, this is the only difference. तो काफी लोग इसको क्या बोलते हैं, स्कॉलर्स योगा स्कूल को सांख्य school with God, that is Samkhya with God, इसको हम जो है वो इस तरीके से भी बोलते हैं, ठीक है, that is.
अगर हम देखें इसमें, ठीक है, it is यहाँ पर गॉड को जो डिस्क्राइब करते हैं पतंजलि ऐसा ईश्वर इनको डिस्क्राइब करते हैं, ठीक है। तो एक तो ये हुआ, ठीक है। फिर अगर हम दूसरा देखें, यहाँ पर हमने ऑलरेडी देखा कि सांख्य स्कूल बात करता है सिर्फ नॉलेज के थ्रू आप जो है वो मोक्ष प्राप्त कर सकते हो। यहाँ पर क्या है, नॉलेज के साथ साथ सिस्टमेटिक प्रैक्टिस और पर्सनल एक्सपेरिमेंटेशन के थ्रू भी आप नॉलेज को जो है वो क्या करोगे, प्राप्त करोगे, ठीक है। इसके अलावा जो सांख्य स्कूल के अंदर तीन गुना थे जिसके अंदर प्रकृति जो है वो रहती है, तो यहाँ पर योगा स्कूल क्या बात बोलते हैं, yoga philosophy भी यहाँ पर सेम चीज बात बोलते हैं। It believes Purusha is sattva and prakriti is tama, ठीक है। तो ये यहाँ पर जो है वो ये चीज है, that is in short अगर आप समझोगे जो तीन गुण वाला जो चीज है वो योगा स्कूल ने भी जो है वो यहाँ पर लिया हुआ है, ठीक है, किससे, सांख्य स्कूल से, ठीक है। ओके, yoga philosophy जो है वो क्या बात बोलते हैं, योगा सूत्र जो है पतंजलि की क्या बात बोलते हैं, ये यहाँ पर बोलते हैं कि एट लिम्स और stages one should follow to reach moksha, ठीक है। मतलब आठ रास्ते हैं जिससे आप मोक्ष की प्राप्ति कर सकते हो। वो आठ रास्ते जो है वो कौन कौन से हैं, यमास, ठीक है, नियम, आसन्स, ठीक है, प्राणायाम, ये सब हम ऑलरेडी देख चुके हैं, ठीक है, प्रत्याहार that is withdrawal, dharana, ठीक है, that is concentration, and dhyan that is meditation, and samadhi that is union with gods, ठीक है। और इसमें से ये वाला, ठीक है, यमास एंड नियम, ठीक है। तो यमास क्या है, नियम्स क्या है? यमास वो हैं जो आपको अवॉइड करने चाहिए, जो वैल्यूज जो आपको नहीं करना चाहिए, ठीक है, जैसे कि स्टीलिंग, झूठ बोलना, वायलेंस, ये सब आपको नहीं करना चाहिए। नियम क्या है जो आपको करना चाहिए, जैसे कि सेल्फ स्टडी, ठीक है, प्योरिटी, कॉन्टेम्पलेशन ऑफ गॉड, ये सब आपको करना चाहिए। मतलब अच्छी बातें हैं और बेकार बातें हैं जो आपको नहीं करना चाहिए। तो इसने एट लिम्स दिए हुए हैं योगा स्कूल ने, ये आपको मालूम होना चाहिए। जैसे बुद्धिज्म है ना, बुद्धिज्म ने भी कुछ रास्ते दिए हुए हैं, ठीक है, एट फोल्ड पाथ अटेन करने के लिए, ठीक है, क्या चीज अटेन करने के लिए, सेल्वेशन। वैसे ही इसका एट लिम्स है योगा स्कूल का। तो अगर आपके सामने कुछ क्वेश्चन आए कि बुद्धा स्कूल का भी या फिर योगा स्कूल का भी, तो आपको दोनों का जो है वो क्या करना है, ये ऐसी मार्क करना है कि दोनों के जो है वो यहाँ पर इतने जो है वो एट लिम्स वगैरह इस तरीके से जो है वो बताया हुआ है, राइट, ठीक है। इसके अलावा अगर हम देखें एक और एमसीक्यू, ठीक है, अगर आपके सामने आए कि इसमें से कौन सा सही है कौन सा गलत है, the most studied ancient and medieval era text of yoga school of philosophy कौन कौन से हैं, पतंजलि, ये तो आप बोलोगे यस पतंजलि है, ठीक है, बट ये मोस्टली आपको नहीं मालूम होता है, बहुत मैक्सिमम जगहों पर आपको ये इंफॉर्मेशन नहीं मिलेंगी, ठीक है। तो भास्कर, हरिभद्रा का भी है जो जैन स्कॉलर है, भोजा और हेमचंद्र, सबके टेक्स्ट जो है वो योगा के ऊपर बेस्ड हैं, this is important, ठीक है, बहुत अलग से हमने इंफॉर्मेशन जो है वो लिया हुआ है, ठीक है, आ, तो ये सारे जो है वो योगा स्कूल के ऊपर इन्होंने बातें बोली हुई हैं, तो आपको अगर ऐसा कुछ क्वेश्चन आए तो येस मार्क करना है। उसके अलावा yoga practice is also mentioned in Vaisheshika के सूत्र में भी है, न्याय के सूत्र में भी है और ब्रह्म सूत्र में भी है, ठीक है। जैसे कि आप देखो samkhya philosophy हमने पहले देखा था, और योगा। उसके बाद में कौन से आएंगे, न्याय और वैशेषिका, तो इन दोनों में भी हैं, तीसरे और चौथे में। और फिर पांचवें वालों के जो सोर्सेज हैं, ठीक है, ब्रह्मसूत्र जो है, ठीक है ना, ये आपका जो वेदांता का है, ठीक है, इसके अंदर भी इनके बारे में मेंशन है। तो that is यहां पर बात के जो भी philosophy उसमें योगा के बारे में जो है पूरा पूरा जिक्र है, एक आपको ये चीज मालूम होना चाहिए, ठीक है, ओके राइट, ठीक है। तो अब इसके बाद वाला जो पार्ट रहेगा उसमें हम दो philosophies को और डिस्कस करेंगे, that is न्याय एंड वैशेषिका, ठीक है। तो इसके अंदर आपको samkhya philosophy और yoga philosophy के बारे में अच्छा खासा जो है वो आइडिया हुआ होगा, ठीक है, कि ये दोनों philosophies क्या हैं, मोस्टली रिलेटेड हैं। योगा स्कूल बस बात क्या करता है कि बॉडीली जो है वो ऑर्गेन्स के ऊपर भी बात करता है, samkhya philosophy सिर्फ माइंड की बात कर रहा था, नॉलेज की बात कर रहा था, ठीक है, बाकी सब चीजों में सेम है। और इसने अपना एट लिम्स जो है वो यहां पर दिए सेल्वेशन अटेन करने के, राइट।